आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन में कह रहा है कि एक सिलेंडर हमारे पास, सिलेंडर है कितना सेम हाई मीटर हाइट है, फोर मीटर हाइट का है, जिसमें हाफ फील्ड है हमारा वाइल से। वाइल हमने फिल किया है, हाफ हमारा टू मीटर हमने वाइल के थ्रू फिल किया है, जिसकी डेंसिटी दी हुई है zero point seven two gram per centimetre cube. और जो हमारा सेकेंड हाफ है हमारा, उसमें हमने क्या फिल किया, वाटर फिल किया है, ठीक है। तो डेंसिटी ऑफ वाटर तो हमें पता ही है थाउजेंड के जी पर मीटर क्यूब, और डेंसिटी ऑफ ऑयल दिया हुआ हमारा zero point seven two gram per centimetre cube, ठीक है। तो हमें क्या फाइंड आउट करनी है, हमें फाइंड आउट करना है कि प्रेशर जो होगा हमारा, जो प्रेशर लगेगा हमारा बॉटम में वो कितना होगा, सिलेंडर के बॉटम में जो प्रेशर लग रहा होगा हमारा ये कितना होगा, ठीक है। इसकी वैल्यू पी बॉटम हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। और हम लोग देख सकते हैं कि ना इसमें कितने टाइप के प्रेशर लग रहे हैं। ये पी बॉटम में हमारा एक तो ये डेंसिटी ऑफ वाटर के कारण प्रेशर लगेगा, डेंसिटी ऑफ ऑयल के कारण प्रेशर लगेगा, और एक प्रेशर हमारा यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, ठीक है, पी नॉट हम लोग जिसको बोल रहे हैं। तो पी नॉट हमारा कितना होता है हमको पता है one point zero one into ten to the power ten to power five pascal होता है, ठीक है, ten to power five pascal होता है। ये हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो गया। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, पी बॉटम में जो प्रेशर होगा मेरा, पी बी लिख रहा हूँ मैं जैसे, ठीक है, पी बॉटम में जो प्रेशर होगा हमारा वो किसे किसे कारण होगा, पी नॉट मतलब पी नॉट मेरा एटमॉस्फेरिक प्रेशर, फिर उसके बाद आएगा मेरा ये डेंसिटी ऑफ ऑयल के कारण, तो ऑयल का प्रेशर, ठीक है, पी ओ लिख लेता हूँ मैं, ठीक है, डेंसिटी ऑफ ऑयल है ना तो ऑयल लिख लेता हूँ मैं, प्रेशर ड्यू टू ऑयल के कारण, ठीक है, plus pressure due to water के कारण, ठीक है, वाटर के कारण। तो हमारा तीन टाइप का प्रेशर एक्ट करेगा, ठीक है। तो हम लोग वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे ऑयल का प्रेशर कितना है हमारा one point zero one, one point zero one into ten to the power five, ठीक है, और प्रेशर ड्यू टू ऑयल कितना होगा, ऑयल के कारण प्रेशर होगा मेरा रो जी एच, तो मतलब density of oil into G into H, H कितना है मेरा यहाँ पे टू मीटर, ठीक है, और प्लस डेंसिटी ऑफ वाटर, ये प्रेशर वाटर के कारण कितना होगा, density of water, density of water into G into कितना, हाइट कितना है यहाँ पे टू, ठीक है। तो पहले तो ये देख लीजिए कि ना हमारा ये ना सी जी एस यूनिट में, तो इसको हम लोग एस आई यूनिट में कन्वर्ट करेंगे, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगा मेरा ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, तो ग्राम को कन्वर्ट कीजिए केजी में और सेंटीमीटर को कन्वर्ट कीजिए मीटर क्यूब में, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी मेरी सेवन ट्वेंटी, ठीक है, सेवन ट्वेंटी क्या आ जाएगा मेरा केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है। तो हमारा ये भी हो गया सी जी एस आई यूनिट में, ठीक है। तो हम लोग वैल्यू पुट कर देते हैं यहाँ पे, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरा one point zero one into ten to the power five, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं जी और टू कांस्टेंट है दोनों में, मतलब सेम है दोनों में, G and two, two G मेरा सेम है, तो हम लोग टू जी को बाहर लिख लेते हैं, टू इंटू जी को हम लोग बाहर लिख लेते हैं, तो अंदर में क्या हो जाएगा, density of oil plus density of water, ठीक है, और डेंसिटी ऑफ़ ऑयल कितना दिया हुआ हमारा, पहले हम वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जो लिखेंगे हम क्या हो जाएगा, one point zero one into ten to the power five, ठीक है, ये हो जाएगा मेरा two into nine point eight one, nine point eight one. Density of oil कितना है मेरा, सेवन ट्वेंटी, ठीक है, और डेंसिटी ऑफ़ वाटर कितना होता है मेरा, थाउज़ेंड होता है, थाउज़ेंड के जी पर मीटर क्यूब। तो हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो इसकी वैल्यू आएगी, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, one point zero one, one point zero one into ten to the power five, ten to power five plus में आ जाएगा मेरा, प्लस में आ जाएगा मेरा double three double three seven four six, ठीक है, double three seven four six. तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हम जब इसको ऐड करेंगे तो इसको ऐड कैसे करेंगे हम लोग, ऐड करने के लिए एक तरीका होता है, one point zero one into ten to the power five रहने दीजिए यहाँ पे, और इसको भी आप ten to the power five के टर्म्स में लिख दीजिए। तो क्या लिखूंगा मैं, zero point three three four six, zero point three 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 seven four six, ठीक है, सेवन फोर सिक्स, ठीक है, सेवन फोर सिक्स, इसको क्या हो जाएगा, ten to the power five हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे जैसे ही, और ये पूरा जो यूनिट होगा हमारा वो क्या होगा, प्रेशर बता रहे हैं ना, तो प्रेशर हमारा क्या होता है, पास्कल। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे जो फाइनल आंसर होगा हमारा वो क्या हो जाएगा, one point three four three four seven four six into ten to the power five, ten to the power five pascal, ठीक है। तो ये मेरा प्रेशर एक्ट करेगा पीवी बॉटम में, सिलेंडर के बॉटम में जो प्रेशर एक्ट करेगा हमारा वो कितना आ गया, उसकी वैल्यू हो जाएगी one point three four, one point three four seven four six into ten to power five pascal. तो यही हमें फाइंड आउट करना था इस क्वेश्चन में कि प्रेशर जो बॉटम में लग रहा होगा हमारा, इस पी बॉटम की वैल्यू कैलकुलेट करनी थी। तो ये मेरा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।